हम आ गए भाई atal tunnel पर। भाई ये गया हुआ पूरा उस बारिश में। टनल का भाई एक साइड है Manali तो दूसरा साइड है भाई लाहौल स्पीति। तो गाइस बहुत मेहनत करके हम ऊपर चढ़ के आ गए। यहाँ पर आप जो देख रहे हैं भाई ये वो भाई वाटरफॉल, और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं नीचे भाई ये Sissu लेक। और जब आप Sissu या रोहतांग की तरफ जा रहे हैं तो आप रास्ते में बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, जिप लाइन है, क्रॉसिंग वगैरह। तो यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करने को भी मिल जाती है। Hello everyone, welcome back to another vlog. उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ भी होगे और जैसे भी होगे भाइयों बहुत मज़े में होगे। तो ये Manali में हमारा आज है दूसरा दिन और आज हम निकलने वाले Manali के आसपास की चीज़ें एक्सप्लोर करने। पर उससे पहले होटल डी शैलेट की कल कुछ और कैटेगरीज रह गई थी, तो पहले उन्हें आपको एक्सप्लोर कराते हैं, फिर उसके बाद सीधा निकल जाएंगे भाई Sissu को एक्सप्लोर करने, जो कि एक ज़बरदस्त सीनिक व्यू के साथ, बड़े बड़े माउंटेन की रेंजेस के साथ, बहुत ही खूबसूरत नज़ारों के साथ भरा हुआ है। तो चलिए पहले होटल डी शैलेट की भाई और कैटेगरीज दिखाते हैं, फिर उसके बाद निकलते हैं। तो गाइज़ आप लोगों को हमने होटल डी शैलेट का कल हमने दिखाया था फैमिली स्वीट, और आज हम होटल डी शैलेट का बहुत ही लग्जीरियस यहाँ पर कैटेगरी दिखाने वाले हैं, फैमिली स्वीट ड्यूप्लेक्स। तो आइए हमारे साथ। तो भाई जैसे ही हम एंटर होते हैं सबसे पहले तो आप देखिए कितना स्पेशियस यहाँ पर बेडरूम है। सबसे एंट्रेंस पे हमको यहाँ पर बेडरूम मिला है, जहाँ पर किंग साइड यहाँ पर ये बेड है, और सारा यहाँ पर आप जो वर्क देख रहे हैं वो पूरा वुडन में करा गया। यहाँ पर आप इवन मिरर्स देख रहे हैं, यहाँ पर आपकी ये अलमीरा देख रहे हैं, ये सब कुछ बहुत ही खूबसूरती से यहाँ पर सजाया गया और साथ ही साथ पूरा वुडन का वर्क है। यहाँ पर हमको मिल जाता है एक सोफ़ा। जैसे ही हम एंटर हुए भाई यहाँ पर आपको मिलती है एक बढ़िया सी स्पेशियस बालकनी, जहाँ पर आप खड़े होकर इस होटल डी शैलेट से ये बड़े बड़े माउंटेन की रेंजेस यहाँ पर आप एंजॉय कर सकते हैं, वेदर को एंजॉय कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो होटल डी शैलेट की मैं बता रहा हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है, इनके जो वॉशरूम है वो बहुत ही स्पेशियस है। एक बार ही आप अंदर जाकर देखिए क्या तो मतलब यहाँ पर उन्होंने जो स्पेस दिया, और होटल में जितना स्पेस में एक रूम बनाते हैं उतने स्पेस में इन्होंने केवल वॉशरूम बनाया। देख रहे हैं ये फैमिली स्वीट ड्यूप्लेक्स है फोर मेंबर्स के लिए। उसके बाद देख रहे हैं कि आपने जो स्पेस देखा वो केवल यहाँ पर दो पर्सन का दिख रहा है, एक ही बेड दिख रहा है। तो भाई ऐसा नहीं है, अब आपको जो इसकी जो खूबसूरती को एनहेंस करता है हम आपको साथ में लेके चलते हैं। आप ये स्टेयर्स देख रहे हैं, ये लेके जाते हैं भाई ऊपर की तरफ। तो आइए मेरे साथ आपको दिखाते हैं ऊपर क्या है। अगर भाई आप इस कैटेगरी को देखेंगे तो आपका जो एकदम दिल होता है ना, दिल जीतने वाली चीज़ वो यहाँ पर है, क्योंकि जो डिज़ाइन है वो कम्प्लीटली वुडन पर है। आप जो रूफ पे जो वर्क देख रहे हैं वो पूरा वुडन स्ट्रक्चर पे बनाया गया। यहाँ पर एल सी डी पैनल है, यहाँ पर सिटिंग स्पेस दिया गया। आप कर्टेन्स हटा के बाहर का रोड से यहाँ पर उसका जो मौसम है, जो उसका व्यू वो एंजॉय कर सकते हैं। बाकी अब एक बारी बैठ देखिए कितना मतलब कि ज़बरदस्त तरीके से हर चीज़ों को यहाँ पर करा गया है। अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हैं और आप चाहते हैं कोई लग्जीरियस सा स्पेशियस सा कोई आप रूम, तो भाई ये फैमिली स्वीट डुप्लेक्स जो कि होटल डी शैलेट का है, बहुत ही खूबसूरती से डिज़ाइन है। टैरिफ वगैरह टैरिफ वगैरह के लिए आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। और यहाँ पर हर जगह वॉशरूम देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक नीचे फ्लोर पे मिला और साथ ही साथ यहाँ पर आप जैसे ही फर्स्ट फ्लोर पर आए तो यहाँ पर एक अलग से वॉशरूम है, तो आप आसानी से तैयार हो सकते हो बिना अपना टाइम वेस्ट करे। तो चलिए हमने आपको दिखा दिया family suite, family suite duplex. अब देखते हैं एक और कैटेगरी, वो भी आपको दिखाते हैं, आइए हमारे साथ। तो गाइज़ हमने आपको दिखाया होटल डी शैलेट का family suite, family suite duplex. अब हम दिखाने वाले हैं इसका भाई रॉयल स्वीट, तो आइए हमारे साथ। तो गाइज़ जैसे ही हम एंटर हुए सबसे पहले तो एक बार आप स्पेस देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त स्पेस है, पूरा यहाँ पर वुडन का वर्क है। और हर रूम में आप देख रहे हैं कोई भी कैटेगरी हो आपको बालकनी ज़रूर दी जा रही है, लेकिन यहाँ पर बालकनी के साथ साथ जो सिटिंग का स्पेस है वो और रूम के कंपैरिजन में थोड़ा सा यहाँ पर बड़ा है, फैमिली स्वीट की कैटेगरी से थोड़ा सा बड़ा है। और ऊपर से आपको यहाँ पे पूरा रेंजेस का यहाँ पर व्यू मिलता है जो कि आप बैठ के आराम से यहाँ पर एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो ये होटल डी शैलेट की कुछ कैटेगरीज हैं जो आप बुक कर सकते हैं। और यहाँ पर एक खूबसूरत सी अलमीरा दी गई। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि होटल डी शैलेट में जितनी भी कैटेगरी है वो बहुत ही लग्जीरियस है, बहुत ही स्पेशियस। साथ में आपको व्यू को, नेचर को एक्सपीरियंस करने के लिए यहाँ पर बालकनी बनाई गई और खूबसूरती और जो एम्बियंस है वो तो फिर है ही यहाँ पर। तो अभी हम फ़िलहाल को दिखाने वाले हैं कि अगर आप होटल डी शैलेट में स्टे करते हैं तो होटल डी शैलेट में स्टे करने के बाद आप यहाँ पर क्या क्या एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो अभी हम निकलने वाले हैं यहाँ से भाई सिसु के लिए। तो चलिए तो ब्रेकफास्ट करते हैं, फिर उसके बाद इस जर्नी को कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस हमने अपना होटल डी शैलेट छोड़ दिया और अब निकल अब हम निकल गए भाई सिसु एक्सप्लोर करने के लिए। और ये भाई हमारे जा रहे हैं आगे साहिल इकबाल और ये अमन हमारे साथ यहाँ पर। तो अभी होने वाली है बाइक से पूरी जर्नी। अभी तक हमने आपको दिखाई भाई कार से, अब जो वादियाँ एक्सप्लोर करने जा रहे हैं उसके लिए ये बाइक तो बनती है, क्योंकि जो नज़ारे हैं वो बाइक पे ही हम एक्सपीरियंस कर पाते हैं बहुत ही खूबसूरती से। बाइक वालों का एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है भाई, कार से जब आते हैं ना भाई हम ट्रैफिक में फंस जाते हैं, पर बाइक से यहाँ वहाँ से करके निकल ही जाते हैं। Manali रोड यहाँ से किया आपको इस रूट से जाना पड़ता है क्योंकि अंदर मॉल रोड पर तो बाइक या कार अलाउड नहीं होती इस टाइम, क्योंकि पब्लिक इतनी रहती है तो आपको बाहर बाहर निकलना है।
तो गाइस अब हो गया हमारी बाइक में पेट्रोल भी भर गया है यहाँ पर, और अब भाई बिना रुके हम लोगों को निकलना है यहाँ से Manali से बाहर और Sissu पहुँचना है, क्योंकि टाइम वेस्ट नहीं करना है हमको भैया, जल्दी से पहुँचना है, वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना है। भाई ये गया हुआ पूरा उस बारिश में, उस फ्लड में ये सारा एरिया पूरा गया हुआ है जो फिर से भी बन रहा है। और जब आप Sissu या रोहतांग की तरफ जा रहे हैं तो आप रास्ते में बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, जिप लाइन है, क्रॉसिंग वगैरह, ये सारी एक्टिविटीज़ कर सकते हो आप जाते टाइम। हमारी यहाँ पर बाइक डिस्टर्ब कर गई थी जिसकी वजह से हम रुके, और अभी हम फिलहाल आ चुके हैं भाई सोलांग वैली, जो कि फेमस है भाई यहाँ पर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ के लिए, नेचर के सीनरिक व्यू के लिए। लोग इस तरह से इंजॉय करते हैं अपना कुछ यहाँ स्पोर्ट्स स्पोर्ट एक्टिविटीज़ वगैरह। यहाँ पर मैगी के स्टॉल्स हैं, यहाँ पर ये पूरा सोलांग वैली का नज़ारा है यहाँ पर। और अगर आप थोड़ा सा दिसंबर जनवरी के टाइम जाते हैं तो यहाँ पर स्नोफॉल भी मिल जाती है लोगों को, पर अभी फ़िलहाल हम लोग आए एकदम बिल्कुल पीक गर्मी पर, तो यहाँ पर मौसम तो ठीक है बट यहाँ पर स्नोफॉल नहीं मिलेगी आपको।
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Finally ग्यारह किलोमीटर Travel करके हम आ गए भाई atal tunnel पर, जो कि अपने आप में ये खूबसूरती है, क्योंकि भाई ये इकलौती ऐसी टनल है इंडिया में जो भाई तीन हज़ार मीटर अबव सी लेवल के अल्टीट्यूड पर बनी हुई है। और ये बहुत लंबी टनल है, ये है अराउंड भाई नाइन किलोमीटर की टनल। इस टनल के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। इस टनल से पहले जब स्नोफॉल के टाइम वहाँ पर जो स्पीति वैली को कनेक्ट नहीं कर पाते थे और स्नोफॉल के टाइम, विंटर्स के टाइम रोहतांग पास भी इवन बंद हो जाता था, पर atal tunnel के बाद अब आप स्पीति वैली को बहुत ही ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। और इस टनल की सबसे अच्छी बात है कि भाई यहाँ पर कोई भी एक्सीडेंट, कोई भी इंसिडेंट होता है तो यहाँ पर ऑटोमेटिक डिटेक्शन सिस्टम है, जिससे कि हाल भाई पता चल जाता है, भाई फोर्स पहुँच जाता है। और यहाँ पर ये हमारा जो लेह का जो मतलब यहाँ पर जो लेह लद्दाख का जो बॉर्डर्स हैं उसको कनेक्ट करने पर भी हमारी आर्मी को बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो ओवरऑल कहूँगा कि भाई जो ये atal tunnel है ये अपने आप में खूबसूरती है और ये इंडियन गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा और बहुत ही खूबसूरत काम है। तो ये इसकी एक फ़ोटो लेना तो बनता है। और भाई हमने आप लोगों को सारी चीज़ें बताई दी, अब एक बार आपको एक्सपीरियंस कराते हैं atal tunnel का, तो अंदर चलते हैं।
टनल के अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कैमरे वगैरह सी सी टी वी कैमरे लगाए हुए हैं, तो आपको अपनी स्पीड फोर्टी तक मेंटेन रखना है, इससे ऊपर नहीं जाना है। जैसे ही आप भाई टनल क्रॉस करते हैं तो यहाँ से भाई लग जाता है स्पीति। और ये टनल भाई नाइन किलोमीटर्स की है। मतलब आपको कल के ब्लॉग में जो पूरी चौदह टनल दिखाई है, उन सब टनल से बड़ी है, सब टनल से सी लेवल से सबसे ऊपर है। तो भैया ये हम आ गए स्पीति में टनल क्रॉस करके भाई नाइन किलोमीटर टनल थी, जो कि एक अलग एक्सपीरियंस है भाई, बहुत तगड़ा, बहुत ज़बरदस्त व्यू। जैसे ही टनल से निकलते हैं ना भाई, ये आपको मिलता है एकदम खतरनाक व्यू। टनल का भाई एक साइड है Manali तो दूसरा साइड है भाई लाहौल स्पीति, तो ये दोनों चीज़ों को कनेक्ट करता है भाई ये atal tunnel. गाइस लगे हाथ लद्दाख चले जाएंगे हम। ऊपर देखिए बर्फ जमी हुई है, ये अगर आप विंटर्स के टाइम आते ना तो जो बर्फ आपको ऊपर दिख रही है वो शायद यहाँ दिख रही होती, आपको यहाँ दिख रही होती। और ये शायद मिल गई है क्या भाई, मिल गई है गाइस। गाइस यहाँ पर आप जो देख रहे हैं भाई ये वो भाई वाटरफॉल, और यहाँ पर आप जो देख रहे हैं नीचे भाई ये Sissu Lake, और वहाँ पर देखिए अब कितने सारे लोग वहाँ पर कार्स लेकर एक्टिविटीज़ के लिए गए हैं। तो भाई समर्स के टाइम केवल ये होती है भाई बोट एक्टिविटीज़ जो आप कर सकते हैं अगर समर्स के टाइम आते हैं। और विंटर्स के टाइम ये पूरा ये जो एरिया देख रहे हैं यहाँ पर स्नो ही स्नो होती है, जिसमें भाई स्नो से रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ होती है, जो फन एक्टिविटीज़ होती है, वो सारी भाई यहाँ पर करी जाती। तो अगर आप atal tunnel atal tunnel cross करके स्पीति वैली में अगर आते हैं तो भाई ये एरिया आपको मिलेगा भाई एक्टिविटीज़ करने के लिए। फिलहाल हमारा तो कोई प्लान नहीं है ये बोट एक्टिविटीज़ करने का, बोट पैडलिंग करने का। हम लोग बस अब यहाँ से ले रहे हैं भाई वापसी, और आगे जो नज़ारे जो व्यू आ रहे हैं वो सब कुछ आपको दिखाते जाएंगे। और इन लोगों का भाई यहाँ पर चल रहा है फ़ोटो शूट, वो देखिए आप वहाँ पे वो पूरा जो ऊपर से जो बर्फ़ दिख रही है वो पूरी मेल्ट होके भाई एक वाटरफॉल की तरह ही हो गया, तो ज़बरदस्त दिख रहा है। तो अगर आप विंटर्स के टाइम आते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारी एक्टिविटीज़ मिल सकती हैं। अभी समर्स के टाइम तो केवल यहाँ पर बोट राइड्स वगैरह ही हैं। और ये हम भाई फिर से दो मिनट का स्टॉप लेकर फिर से वापस आ गए।
ये बात झूठा सेटिस्फेक्शन। स्नो बची है जिसमें लोग यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं। स्नो गंदी हो गई लेकिन अलग से जमवा तो नहीं ली लोग ने।
की ना है कोई खबर, सफर कैसा है ये सफर,
बर्फ होती वहाँ पेंगुइन जरूर देखेंगे आपको। बर्फ हो चुकी पूरी तरह गंदी क्योंकि सारी पुरानी बर्फ है। ये जो आप देख रहे हैं भाई बहुत पहले की जमा बर्फ है, लोग वहाँ बैठ के एंजॉय कर रहे हैं, अपना फूल एंजॉय कर रहे हैं। लेकिन थोड़ी सी गंदी हो गई क्योंकि भाई धूल लकड़ ये सब यहाँ पर चढ़ रहा है। इमेजिन करिए मतलब कि यार इस लेवल का क्राउड है यहाँ इस एरिया में, यहाँ पर ट्रैफिक लग रहा है, यहाँ पर गाड़ियाँ भरी पड़ी हुई हैं। भैया ज़रा सी बर्फ़ दिख जाए बस पेंगुइन की तरह बस जाते उधर पे। हम लोगों को क्रम्पू नहीं जाने दिया गया, यहाँ पर ना बाइक अलाउड है ना कार अलाउड है, सिर्फ इस एरिया तक जा सकते हैं और इसके आगे आप नहीं, नहीं जा सकते। तो ऊपर तो भाई हमारी एंट्री हो गई बंद किसी रीज़न से, तो हम वापस से लौट रहे हैं और भाई जा रहे हैं भाई atal tunnel की तरफ, नीचे जा रहे हैं। तो गाइस बहुत मेहनत करके हम ऊपर चढ़ के आ गए, जो कहीं से भी वर्थ it नहीं लग रहा, वो गंदी सी बर्फ़ उस पर फेंका फाकी कर रहे हैं लोग, ज़बरदस्ती का काम कर रहे हैं। हमने भी कुछ सस्ती फन एक्टिविटीज़ कर ली और अब हम तलाश में कुछ खाने की, तो ऐसी जगह तलाश रहे हैं जहाँ पर इंसान कम हो, क्योंकि इतनी ज़्यादा भीड़ देखते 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 दिमाग थोड़ा सा थक गया भाई। तो अब चाहते हैं कि कोई ऐसी जगह मिले जहाँ पर लोग कम हो एटलीस्ट। भैया कोई शांत वाली जगह तो मिली नहीं, पर जब भी भैया खाने को मिला ढंग का थोड़ा भाई हम लोग ने खाना शुरू कर दिया। ये देखिए भैया, ये देखिए और ये देखिए भैया। तो गाइस हमने आपको इस ट्रिप में atal tunnel क्रॉस करके अपनी जो व्यू था वो आपको दिखाया, Sissu लेक दिखाई आपको, और रोहतांग पास तक हमने जाने की कोशिश करी बट वो किसी रीज़न से बंद था। लेकिन और ये भी, और हमने लौटते टाइम जो मैगी का जो एक्सपीरियंस करा भाई, पहाड़ों वाली मैगी। फिर उसके बाद हमने यहाँ पर जो स्टॉप लिया, जो वाटरफॉल का एंजॉय किया, जो स्नो मेल्ट हो रही है, जो पानी बरस रहा है, बहुत ही खूबसूरत एक्सपीरियंस है जो हर इंसान को एक बार ज़रूर लेना चाहिए। और अब फ़िलहाल हम लौट रहे हैं भाई वापस अपने होटल के लिए। तो देखते हैं भाई कहीं और खूबसूरत सा माहौल मिलेगा, शायद हो सकता है दस पंद्रह मिनट फिर रुके। तो गाइस हम लोग जैसे ही atal tunnel क्रॉस करके इस तरफ आते हैं ना भाई, इस तरफ सूरज का कोई नाम निशान नहीं और यहाँ पर भाई धूप एकदम गायब है, तो उसके वजह से और सर्दी लगने लगी, जबकि उस तरफ भाई सूरज अच्छा खासा था। तो ये होता है भाई पहाड़ों पे कि एकदम से मौसम बदलता है, पता नहीं चलता है कि कब मौसम बदल चल गया। तो फिलहाल अभी तो हम अपने होटल की तरफ जा रहे हैं। ये पूरी जर्नी बहुत ही सीनिक व्यू से शुरू होती है और बहुत ही सीनिक व्यू से भाई एंड होती है। जब आप जाते हैं तो एक एक नज़ारे, एक एक वैली का एंजॉय करते हुए जाते हैं, और जब लौट के आते हैं तब भी आपको बहुत ही खूबसूरत नेचर मिलता है। जैसे कि मैं सुबह के टाइम निकले थे हम लोग तो धूप थी, हल्की सी गर्मी थी, लेकिन फिर उसके बाद भी नज़ारे बहुत खूबसूरत थे। और जब लौट रहे थे सूरज नहीं है, सनसेट का एंजॉय किया हम लोगों ने, और यहाँ पर जो नज़ारे हैं वो क्लाउड्स की वजह से ना और ज़्यादा खूबसूरत हो गए, ये देख सकते हैं आप। तो ओवरऑल कहूँगा कि भाई ये जो जर्नी है ना भाई, आप जो जाते हैं atal tunnel क्रॉस करके Sissu तक, बहुत ही खूबसूरत जर्नी है। और बाकी ये हमारे बगल में ये भाई ट्रैफिक चल रहा है, तो अगर आप कार से आते हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि कार में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। बाकी अगर बाइक से आ रहे हैं तो बाइक की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा नहीं है, आप थोड़ा सा निकल जाते हैं यहाँ वहाँ से होके। पता नहीं भैया सोलंकी कैसे गाड़ी चला रहा है भाई, जो गाड़ी उसके हाथ में आ रही है उसके ब्रेक चले जा रहे हैं। और हिमालयन में कुछ ऐसा कि भाई ये हीट होने पर इसके ब्रेक पहले चले जाते हैं, अब थोड़ा देर इसको रेस्ट दिया जाएगा तो फिर इसके ब्रेक फिर से नॉर्मली तरीके से लगेंगे। जो आप स्पेस देख रहे हैं भाई, ये विंटर्स के टाइम यहाँ पर ये पूरा ज़बरदस्त एरिया बन जाता है। यहाँ पर बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती है, तो यहाँ पर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ करने को भी मिल जाती हैं। गाइस हमारी जो हिमालयन है बाइक जो हमने ली हुई है भाई, वो थोड़ी सी डिस्टर्ब कर रही है, मतलब कि ब्रेक उनके बार बार चले जा रहे हैं। पता नहीं सोलंकी कैसे क्या चला रहा है भाई, उसके जो बाइक यूज़ कर रहा है उसके चले जा रहे हैं। तो अगर आपके पास भी हिमालयन है तो आप बताइए कि ऐसा कुछ होता है क्या कि थोड़ा देर उसको रेस्ट देना पड़ता है, फिर उसके बाद उसके ब्रेक फिर से सही हो जाते हैं। तो भाई Sissu घूम कर आ रहे हैं और इस टाइम लौट रहे हैं, तो ये भाई ट्रैफिक जैम की हालत है। कोशिश करो कि आप भाई चार साढ़े चार तक लौटे ना तो बहुत बढ़िया है। उस टाइम आपको ट्रैफिक इतना नहीं मिलेगा क्योंकि सारे भाई यहाँ वहाँ आसपास बाहर घूम रहे होंगे और आप आराम से भाई अपने होटल पहुँच जाएंगे।
तो गाइज़ हम लोग गए हुए थे भाई Sissu, Sissu एक्सप्लोर करा और उसके बाद भाई हमको पता था कि जल्दी लौटना है क्योंकि फिर ट्रैफिक बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। तो आप लोगों ने देखा था कितना ज़्यादा ट्रैफिक था और हम लोग ने बाइक एक दूसरी जगह से ले ली थी, जबकि हम लोग को थोड़ा सा लेट पता चला कि होटल डी शैलेट भी ऐसे बाइक वगैरह रेंटल वगैरह देता है। तो अगर आप होटल डी शैलेट से लेते तो शायद हमको और सस्ती मिलती। तो अगर आप कभी आ रहे हो तो भाई होटल डी शैलेट की जो उनकी नॉर्थ फेस एडवेंचर जो कंपनी है भाई, आप उससे ले सकते हो और वहाँ से आपको सस्ता और भाई क्वालिटी एंड कंडीशन में बिल्कुल ज़बरदस्त मिलने वाली है। तो हमने उनकी जो बाइक कल रात में आठ बजे ली थी वो आज ड्रॉप कर दी, क्योंकि कल हमको कसोल निकलना है, तो एक दिन और एक्स्ट्रा रखने का कोई लॉजिक नहीं है। तो फिलहाल हमने बाइक रख दी है भाई और अब हम यहाँ पर अभी थोड़ा सा मॉल रोड का एक्सप्लोर करना है, थोड़ा सा मॉल रोड एक्सप्लोर करते हैं, फिर उसके बाद वापस से होटल जाएंगे, रेस्ट करेंगे और कल से फिर एक नई जर्नी स्टार्ट करेंगे जिसमें हम आपको एक नई लोकेशन कवर करेंगे। तो मज़ा बहुत आने वाला है। आप लोगों को वर्चुअली जो भी जहाँ पर जितनी भी डिटेल्स हैं वो सारी कुछ मैं बता दूंगा, जिससे कि जब आप आ रहे हो तो आपके लिए सारी चीज़ें आसान हो जाएं। आप लोगों को ध्यान रखना है कि जब आप Manali आ रहे हो तो भाई कोशिश करो कि ऐसे टाइम में आ जाओ कि सुबह सुबह जितना जल्दी आप Manali एंटर कर जाओगे उतना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि फिर इवनिंग टाइम में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता है। तो आप अगर आप कार से आ रहे हो तो, तो बहुत मुश्किल पड़ जाता है, और अगर आप बाइक से आ रहे हो तो फिर भी कोशिश करो कि जल्दी आ जाओ तो आपको ट्रैफिक नहीं मिलेगा, आप अपने होटल तक बहुत ही आसानी से पहुँच जाएंगे। और कोशिश करिए कि जब आप Sissu जा रहे हैं तो वहाँ से भी चार साढ़े चार तक लौट आएँ, जिससे कि आपको रास्ते में ट्रैफिक कम मिले, आप अपनी लोकेशन अपने डेस्टिनेशन पर आसानी से पहुँच जाएँ। फाइनली हमको भाई एक रेस्टोरेंट मिल गया जहाँ प्रॉपर तरीके से भाई नॉन वेज सर्व होता है, स्पेशली हलाल फूड सर्व होता है यहाँ पर। मिल गया मिल गया। तो गाइस आप लोगों ने देखा कि आज हमने भाई कितना ज़्यादा एक्सप्लोर किया बाइक पे, और उसके बाद फिर वापस से हम लोग आ गए मॉल रोड पर, मॉल रोड पे एक्सप्लोर किया और अब हम लोग आ गए हैं वापस से अपने होटल में और हमने यहाँ पर अपना फूड ऑर्डर कर लिया। तो चलिए आपको जल्दी से दिखाते हैं कि हमने यहाँ पर क्या क्या ऑर्डर करा हुआ है। यहाँ पर भाई आ गए ब्रेड्स रोटी हमारी, जीरा राइस, चिली मशरूम, प्रेजेंटेशन बहुत ही ज़बरदस्त है। और यहाँ पर हमारी दाल फ्राई एकदम बिल्कुल ज़बरदस्त तड़का लगा के ऊपर से देख सकते हैं आप, मिर्च वगैरह दिख रही है हमारी। और यहाँ पर हमारा पनीर बटर मसाला, प्रेजेंटेशन सभी चीज़ों का बहुत ही ज़बरदस्त है और टेस्ट हम लोग ने कल करा था तो हम लोग को पता ही है कि बहुत ज़बरदस्त टेस्ट है। तो भाई ये और हमारा साथ में यहाँ पर मीठा, हमारे यहाँ पर गुलाब जामुन, जो कि भाई इंडियन फूड में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है भाई अपना ये मेन कोर्स निपटाने के बाद। तो आप लोगों ने देखा कि आज के ब्लॉग में हमने कितना ज़्यादा एक्सप्लोर किया Manali के आसपास की चीज़ें। उम्मीद करता हूँ कि ये ब्लॉग आपको देख के ज़रूर मज़ा आया होगा। तो इसी के साथ इस ब्लॉग को ख़त्म करते हैं और बहुत ही जल्दी बहुत ही तगड़े ब्लॉग में मिलेंगे। तब तक के लिए अलविदा यारो, तभी फूड एंजॉय करते हैं, बाय बाय।